आप गोट रहे हैं G News 18 हर ख़बर का सच यानि पूरा सच लाजिसी क्रिमेर की हर अबीडिक कदे हैं अपराग पर कसका परचाचाचाचाच और कोन हैं ठापरावी हर ख़बरा सच यानि पूरा सच देखना ना मुझा इस पर खिमिन के जिदा सिर्फ तेरे समय साथ जो आजो शूट हुई है मैंने अपना राइट और अपनी कहानी जीवन की कहानी मैबूद भाई और सतीज कुमार को सौब दी है और ये राइट मेरा जो है बहुत अच्छा प्रदिश्टन होगा मेरे जीवन पर जो फिल्म बन रही है ये दोनों जोने सोब बड़े सोच वाले हैं और अच्छी तरीके से हमारी फिल्म बनेगी और जो पिछली लोग जो बनाते रहे उल्टी सीदी कहानी उसको हम खतम करते हैं नश्ट करते हैं उसमें बीच में कोई बादे वाली बात नहीं आती जो अब नई शुरुआत हमारे जीवन की हो रही है और जो नई फिल्म हमारे जो बन रही है वो जनता को दिखाई और जो एक ही जो फिल्म जो है जो मलखांसी के नाम से जो फिल्म बनेगी बागी संब्राट दद्दा मलखांसी के नाम पर जो फिल्म बनेगी वो एक ही शम्मल घाटी पर फिल्म है एक ही बागी की जो ऐसी फिल्म बनेगी जिससे कोई दाग नहीं कोई अन्याए किसी जनता के साथ में नहीं किया है जो जनता के साथ में अन्याई नहीं करता जिस आदमी ने मेरे साथ में बगाबत की अन्याई किया उसके साथ में हमने अन्याई किया दूसरी बात पूरे देश की बेन बेटी हमारी बेन बेटी रही और हमारा चंबल गाटी पे रिकॉर्ड रहा अब तिलिम जनता को जो दिखाई जाएगी बड़े पेमाने से दिखाई जाएगी बहुत अच्छे तरीके से दिखाई दी जाएगी और मैंने अपनी कहानी जीवन की कहानी सतीस जी और महबुद वाई को सौब दी है और ये उसको समा लेंगे और हमारा जो रॉल जो कोई करेगा जो ऐसे आदमी से रॉल किया जाए मेरा जो पहला रॉल होगा इस चंबल घाटी पे तो जी संजदत के दौरा होगा संजदत हमारा रॉल करेगे दूसरे कोई रॉल नहीं करे सर इसमे क्या आपके असली कहानी क्या है लफाद करें इसकी सबें बढूरा अश्ली काहणी मेरी जाख कर बीगा जमीन बंदर की अठा रा साल की उमर में हम पंच बने गाओं में और मैंने मंदर के बिशे में बात की कि मंदर की जमीन ना मेरी है ना आपकी है और ये जमीन मंदर से लगा दी जाए और एक नर्शंग राय दीछत भिंड के उसमें ग्रेमंत्री हुआ करते थे उनका भतीजा केदाश नारान और सरपंच था बगावत इतनी बल चुकी थी कि अत्याचार इतना सीमा चर्ण पहुँच चुका था कि गोलिया चलवाई हम पे हमे बेलों में बंद कराए यात्पना दिलवाई फरिवार को निष्ट किया सारी चीजों से जब हम हतास हो गए मजबूर हो गए तब हमने सोचा कि मेरे नहां कोई रास्ता नहीं है जिसको आवेदन देते हैं वो आवेदन मेरा खार्ज कर देता है क्योंकि पैसे वाले के सामने राई नीद करने वाले के सामने कोई जादू नहीं चलता करीब आदमी कम किसान के बेटे थे और हमने जरूर सच्चाई की लड़ाई लड़ी मैंने अपने स्वारत की लड़ाई नहीं लड़ी मंदर के खातर मैंने जमीन लड़ाई लड़ी और वो मिसन एक सोच बाले एक म अद्विदेस के मुखिया आरजुन सी, मुख्मंत्री थे, उनने मेरी बात को शीवकार किया, और सौबी का जमीन, मंदर से, मंदर के नाम से, राम जानुकी के नाम से लगाई, और उसका ट्रिस्ट है, कलेक्टर भी नाद्डेक्श है, हम उसके सदस हैं, और आप खुले उससे मैंदान में पूजा हो रही भगवान की, यह हमारा मिसेन है, आज एक बागी, चम्मल घाटी परेशानी को लेके, और धर्म के खातर अपने धर्म से नहीं अटला नहीं, अटल रहा, और मुझे याद रही, अपने जुरम जास्ती की याद भूल चुके है, मंदर के पीछे, कि मुझे कितना भी जुरम जास्ती मेरे उपर हुई होए, हम सब बर्दास कर लेंगे, और कर सीने लगवा दी है, तो मैंने समरपन कर दिया, हमारा में सिन पूरा हो गया, आज हम अपने आराम से किसान के बेटे हैं, सादा गाओं में और गवरों में, गवालिदर में कहीं रह रहे हों, और अन्याए के खिलाप, आज मी मेरा खून खोलता है, अन्याए नहीं होने दें चाए M.P.O. हमने उसी आदमी को परिसान किया, जिसने मुझे परिसान किया है, और जिसने मुझे परिसान ने किया, उसको मैंने कभी अपने जीवन में परिसान ने किया है. मैं किसी का बिरोद नहीं करना चाहते है, नहीं बिरोद वाली बात नहीं है, मेरे इक्षा की बात है, अपनी परिसान किया है, इसके बारे में क्या कहना चाहे है, किसी ओर को भी ले सकते हैं, नहीं मैं किसी का बिरोद नहीं करना चाहते हैं, नहीं बिरोद वाली बात नहीं यह मेरे इक्षा की बात है, अपनी इक्षा की बात है, मेरा एक विचार है, मेरे इक्षा है, अंतिमिक्षा है, का मेरा रोल, मेरा जो किया जाए, मेरा जो रोल नभाए जाए, मलखान जी का, तो सन्यद अत्री निभाएं, दूसरा नहीं निभाएं. मैं आज तक हमने देखे रहेंगे जब भी स्टोरी टेलर होता है जब कि अदागरेंगे होती है तो हम स्टोरी नरेशन में बैकराउंड में बॉइज ओर में लेते हैं इस फिल्म में हम मेरी लड़ाई थी मही लड़ाई थी मेरी लड़ाई थी मही लड़ाई लड़ाई है मैंने पूरा देश को सून रखा मेरी उपर कोई पैंडिंग में केस नहीं है कोई थाने में रपोर्ट नहीं है और मैं डाकू नहीं भागी है और बगावत के खिलाब बंदूग उठाई और अन्या होगा तो बंदूग उठाने की जरुवत नहीं है और जन्तना दौारा उसको कुछल दिया जाएगा अन्याई कुछ है कुछ डाकू बागी में किसना परकाई डाकू बागी में सिर्मान बहुत फरक होता है बगावत के खिलाब बागी बनना डाकू का सब्द एक बहुत बुरा सब्द होता है बागी का सब्द एक बहुत बड़ा अंग्रेजों ने लिखा है बागी सब्द डाकू सब्द नहीं लिखा एक अलल में किसी से डाकू कहने लगो जो बास्तम में आज अपरे देश के डाकू है उनसे कोई डाकू नहीं कहता और बाके में जो इंसान हैं इमांदार लोग हैं उनको बैड में भेज़ दिया गया है उनको पुरी तरह से परिसाव उनको डाकू का उसमें खताब दे दिया है वो गलत है डाकू सब्द अब नहीं रहा डाकू सब्द तो अब पैदा हो चुका है डाकू सब्द तो उनसे लोगों के अंदर है जो भिष्टा चार कर रहे हैं अन्याय कर रहे हैं बलातकार कर रहे हैं बलातकार करवाए रहे हैं यह उनको डाकू के है सकते है बागियों के डाकू नहीं के सकते तो तो उसे भी बागी बफैता फिल्म का पोड़ा टार्गेट यह रहेगा आपका कोई तुस्मन है आपका जो मतलब जिसके कारण आप बागी बने उसमें दिखाए जाएगा फिलम में दिखाएगा मैंने बता तो दिया बिल्कुल बिल्कुल हर आदमी को बागी बनने में बगावत के लिए उकसाने में कुछ लोगों का हाथ होता है इसमें भी तिन चार एहम किरदार थे एक कैलाश स जोर लगा दिया था पूरे डिल्ली से अपना ताकत लगा दिती उसमीन को हत्याने में एक पुलिस ऑफिसर था जिसने इनको बिना वज़े घिरफतार करके उनको इन पे जुल्म किया था और बागी बनने पर मजबूर किया तो तो ऐसे कुछ कुछ किरदार है फिल्म में ज क्योंकि एक बागी है सरकाज में चाहिए तो नहीं लाएं तेकिन एक अच्छा आत्मी है जो आपके सांदी खड़ा है आज आज रातो रात आत्मी पूरा फोर पेलेकर बाग जाता है लेकिन ऐसा कोई केस निया क्या कहने चाहिए इसके बारे यह रॉबीन होड़ है इन्हो सचाहिए करने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा बैजिस्ट्रुट को वा साघ्जा लोग बता तो किस तरीके का लोगा फिल्म का क्या बेस होगा तो वह आज हम शूट करने जा रहे है कि पूरा अद्म है मैसेज देना चाहिए कुछ लोग है यह शापते हैं आप क्या कहना इस तरह कि बागावत करते हैं चापते रहे हैं वह बहुत गलत काम करते हैं ते देस का भला नहीं कर सकते अगर जूटे मलखान सी नाम पे अगर जूटा चापता है कोई तो बहुत गलत बात है उसे में इसी ज़े डाकू अबागियों का फर्क क्या होता है यही तो बागावत के खिला बागावत होती है कि गड़ी बात को जगाते हुए सेर को जगाना बहुत अच्छी बात है बली बकरा की दी जाती सेर की नहीं यह सेरों का एक अड़ा रहा यह सेरों का एक गड़ राचमल घाटी पे आज जो निकालते हैं मेकजीन में पेपरों में गलत निकालते हैं इतनी हत्या इतनी रकेटी वो गलत है ये क्या मेरे साथ रहे कि समरपण में आपने इंट्री को नहीं की थी एक उसका आपका लखनव का एसपी और लखनव का वो क्या नाम था एसपी ने अब एक चैन चोर को पकड़ा वो किसी का रिस्तेदार नहीं किसी का वो नहीं और उसी के नाम पर उसको केस फाइनल कर रहा है उसके बंद्रामी कर रहा है उसकी पेपर मन नकार रहा है ऐसे घिनोने लोगों ने हो सकता है ऐसे पद्पे इतने कितने लोगों की जिंदिगी ऐसी है इसपी ने बिगाली होगी कितने लोगों का सोसर किया होगा कितने जूटे मुकर्दमों इन लोगों का फसाय होगा तो ऐसे लोगों को कड़ी सी कड़ी कारवाई की जाएगी और सासन से कारवाई की जाएगी और कारवाई से नहीं मांगेंगे तो कोट कचेरी से कारवाई की जाएगी अगर गलत मेरे नाम से मेग जी चापना गलत मेरे नाम से पेपर चापना उसको कोट में लगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगा कि अपने देश के उग्रवादी नहीं है मैं अपने धरोवर अपने चम्मल घाटी के अपने छेत्र के एरिया के अन्या करने वाले के लिए बागी है मैं पूरे किसी देश के बागी नहीं है कोई डाकू नहीं है बागी नहीं है हम अपने अन्या के खिलाब लड़ाई लड़े हैं और अन्या के खिलाब जब तक मेरी साथ रहेगी जब तक मेरी जिन्दिगी रहेगी तब तक मैं अन्या को कभी बरदास नहीं करेंगे अन्या के खिलाब लडाई में जनूर लड़ेंगे चाहिए कुछ भी हो जाए है यह आपके शहर में आज पास बोई लड़ना या किसी तरह की मुड़ने है तो जीन्यूज के पर विडियो से पूलिकेंट देसे हैं और हमारे जीन्यूज एटीन को सब्सक्राइब करना ना पूरें नही पूरा सची